प्रिये बेहनों और भाईयों, बेटे और बेटियों, मद्ध प्रदेश में आज कई मैनों बाद कोविट के तीस नए प्रिकरण मिले हैं। कल अपने पूरे देश में भी 7495 पॉजिटिव प्रिकरण पूरे देश में आए हैं। लगातार बृद्धी हो रही है, लगातार बढ़ोत्वी हो रही है। कल महरास्ट में 1201, गुजरात में 91 और दिल्ली में 125 पृप्रिकरण आए हैं। हम सब जानते हैं। इन राज्यों से मद्ध प्रदेश में आना जाना लगातार बना रहता है। और पूर्व के अनवप भी हमें ये बताते हैं, कि पिछली बार भी महरास्ट में पॉजिटिव केस बढ़ना शुरू हुए, गुजरात में बढ़े। उसके बाद मद्ध प्रदेश में लगातार पहली हो या बाद में दूसरी लहर आई। और दूसरी लहर में जो कस्ठ हमने भुकते हैं, वो हम कभी भूल नहीं सकते। अगर पुरानी दौनों लहरों को भी देखा जाए, पहली हो या दूसरी हो, प्रारंब इंदौर भुपाल से ही हुई। और अभी इंदौर तथा भुपाल में, प्रिक्रण बढ़के लगवग, साबता है एक प्रिक्रण, नमंबर मईने के तुल्ला में, दिसंबर में तीन गुने हो गए हैं, करोना ने अपना स्वरूप बदला है, और नया स्वरूप ओमिक्राउन के रूप में, देश के सोला राज्यों में आ चुका है, इस संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता, कि मद्प्रदेश में भी, ओमिक्राण, वाइरस के केस, मद्प्रदेश में जल्दी आ जाएं, एदि हम पूरी दुनिया का भी अध्यन करें, और पूरी दुनिया का अनुभव देखें, तो ओमिक् बहुत तेजी से फैलता है, इंग्लेंड में एक लाग केस पृति दिन आ रहे हैं, अमेरिका में भी लगवग धाई लाग केस पृति दिन आ रहे हैं, यूरोप में भी ओमिक्राण बहुत तेजी से बढ़ रहा है, और उपरोप्त, सभी कारणों को देखते हुए, मुझे अंतर आत्मा से लगता है, कि ये सही समय है, जब हम सचेत हो जाएं, कोविट की तीसरी लहर को आने से रोकें, तेजी से संक्रमन ना फैले, इसके लिए हर आवसक उपाय करें, और इसलिए मेरे प्रिये बहनों और भाईयों, भारत सरकार ने भी कुछ राइड लाइन जारी किये, मेरी आप से प्रार्थना है, कि अब देर न करें, मास्क जरूर लगाएं, सोसल डिस्टेंसिंग बनाएं, अनावसक भीण में ना जाएं, अनावसक जमावणा ना हो, और अब तक अगर किसी ने बैक्सीन का डोज नहीं लिया, टीका नहीं लगवाया, तो टीका लगवाएं, पहला लगा लिया हो, तो दूसरे में देर ना करें, अगर समय की अबद ही पूरी हो गई हो, तो तुरंत दूसरा टीका भी लगवाएं, इसके साथ ही, हमने पहले ही तैकर दिया था, कि स्कूल में, जो हमारे बच्चे हैं, वो पचास प्रिस्ट की संख्या मे ही जाएंगे, ताकि वहां सोसल डिस्टेंसिंग बनी रह सके, हम आज एक फैसला और कर रहे हैं, कि रात्री कालीन कर्फ्यू, रात ग्यारह बज़े से लेके, सुबह पांच बज़े तक लगा रहेगा, अगर आवस्सक्ता पढ़िए, तो कुछ और उपाएं हम जरूर करें और हाँ, अगर कोविट का कोई पोजिटिव केस आता है, तो घर में अगर परयापति स्थान है, तो घर में उसको आईसूलेट करके इलाज करेंगे, और नहीं तो हर हालत में, उनको हमको अस्पताल में ही भरती कराना चाहिए, ताकि परिजन वाइरस के संक्रमन से बच सके सावधान रहना है, याद रखना, सावधानी में ही सुरक्षा है, मेरी प्रार्थना है, आप सब सहयोग करें, ताकि तीसरे लहर के संकट से हम अपने प्रदेश को बचा पाएं, और अपनी जन्ता की जिन्दगी की सुरक्षा कर पाएं, यह आप सब के सहयोग से ही होगा, बहुत बहुत मेंने पाहिए, वोड़ बहुत में दिवान,